Hello everyone, welcome once again to CBSETPOINT। मैं शुभम पांडे एक बार फिर से आपके सामने, जैसा कि आप लोगों से प्रॉमिस किया गया था कि फर्स्ट ऑफ फेब से क्लासेस आपको लाइव मिलेंगी। आज आपका CBSE class 10th का जो अपलोडेड सैंपल पेपर है उसका डिस्कशन करने वाले हैं। सैंपल पेपर इंपॉर्टेंट क्यों है, सबसे पहला सवाल ये है। देखिए, सैंपल पेपर की इंपॉर्टेंस की मैं बात करूं तो इससे आपको एक आइडिया लग जाता है कि एग्जैक्टली एग्जाम में कैसा होगा, कैसे आंसर्स लिखने हैं, एक अच्छा खासा हमें आइडिया लग जाता है। बात करता हूं, जब तक अदर बच्चे आते हैं तो आपको एक बार बता दें कि ये आपके टीचर्स हैं, जैसे ग्रामर पढ़ाते हैं हमारे यश सर, आपको दीपक सर पढ़ाने वाले हैं इंग्लिश, इनकी आज दीपक सर की क्लास है दोपहर में, और केमिस्ट्री के लिए इलेवन ट्वेल्थ के लिए हमारे साथ सौरभ सर हैं, संभव सर की बायो की क्लास आपने कल देखी ही है, मैथ्स की क्लास भी आपको कल लाइव मिलने वाली है। तो कल आपको इंग्लिश ग्रामर और मैथ्स की क्लास मिलेगी, आज आपकी सोशल की है और इंग्लिश लिटरेचर की है। तो चलिए शुरुआत करते हैं राम जी का नाम लेके और अपने सफर को आगे बढ़ाते हैं। इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपको बहुत सही तरीके से यह समझा, समझना होगा कि कैसे एग्जाम में टाइम भी सेव करना है, क्वेश्चन को कैच कैसे करना है, आंसर्स कैसे करने हैं। तो चलिए एक बार थोड़ा सा marking scheme के बारे में बात कर ही लेते हैं, ठीक है, और हम देख लेते हैं कि बच्चों का क्या हाल है। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं, चलिए। ओके, बात करते हैं CBSE सैंपल पेपर में। तो पहले marking scheme की हम बात कर लेते हैं। देखिए, कुल मिला के 20 मार्क्स के एमसीक्यूज हैं। 20 क्या है? एमसीक्यूज हैं। आपने सुना होगा कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस को बढ़ा के 50% कर दिया गया। तो सवाल यह कि क्या एमसीक्यूज में भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे? तो जी हाँ, एमसीक्यू में भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं। कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन क्या होता है अभी मैं आपको दिखाते हुए चलूंगा। फिर देखिए, जब आप सेक्शन बी की बात करेंगे तो सेक्शन बी में आपको पता चलेगा यहाँ पे कि, अ, जो सेक्शन बी है वो बताएगा आपको कि टोटल 2 मार्क्स वाले कितने क्वेश्चन है, 21 से 24। तो 4 2 मार्क्स के क्वेश्चन में आने वाले हैं। फिर जो सेक्शन सी है आपका वो क्वेश्चन नंबर 25 से लेकर 29 तक है। ये शॉर्ट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन है और ये आपको 3 मार्क्स देंगे और आपको कितना 60 वर्ड्स, वर्ड लिमिट याद रखिएगा, बहुत ज्यादा एक्सीड करने से भी आपको आंसर एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलते, बहुत ज्यादा शॉर्ट करने से नहीं, point to point, cut to cut answers लिखने होते हैं हमें। और क्वेश्चन नंबर 33 टू 33 लॉन्ग टाइप्स ऑफ आंसर हैं जो 5 मार्क के होंगे और ये 120 वर्ड से ऊपर के नहीं होने चाहिए, राइट। तो 20 मार्क्स आपके यहां हो गए, 8 मार्क्स आपके यहां हो गए, और यहां पे भी फिर 5 क्वेश्चंस को देखा जाए तो आप 15 मार्क्स यहां से उठा लीजिए, राइट, और फिर 15 मार्क्स यहां से उठा लीजिए। तो आपको यहां से क्या हुआ, 62 मार्क्स के और 20 मार्क्स आपके उधर से मिलने वाले हैं। फिर यहाँ पे देखिए 34 टू 36 केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, ये 4 मार्क के ईच हैं। और 37 जो मैप का क्वेश्चन है ये 3 मार्क का मैप आने वाला है। तो कुल मिला जुला के ओवरऑल आपको सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। 37 है, 37 अटेम्प्ट करने हैं। इसके अंदर ऑब्लिक मिलेगा बट आपको कोई क्वेश्चन स्किप नहीं करना है। ये क्लियर रखिएगा कि marking scheme ऐसी है और 50% कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है। कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन के लिए डरना नहीं है। क्यों नहीं डरना है? देखो यार क्या होता है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में, क्वेश्चन के अंदर ही आंसर दिया होता है, आपको उसके लिए आपको अलग से पढ़ना नहीं है। क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन के अंदर आंसर दिया। तो प्रेजेंस ऑफ माइंड, शर्त एक है कि आपको दिमाग का यूज करना है। अगर आप दिमाग का यूज करते हैं तो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। तो अब सुबह नए पेपर सेट में आपको बहुत ज्यादा रटना नहीं है, कुछ लर्न करना है, कुछ दिमाग का यूज करना है, वो आपके पास काफी ज्यादा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, क्वेश्चंस पे आते हैं। देखिए सेक्शन ए की बात करेंगे। देखिए कितने मार्क का है, 20 मार्क का है। अब आपको करना क्या है, कमेंट में आंसर करना है। आपको क्या करना है, कमेंट में आंसर करना है। मैं क्वेश्चन दूंगा, आप आंसर कीजिएगा और देखते हैं कि क्या आपके आंसर सही होते हैं कि नहीं। क्या cbse ने marking scheme में जितने भी आंसर दिए वो सही हैं या उसमें भी कोई गलतियां हैं। गलतियां हैं तो उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, पहले सवाल की बात करते हैं। आंसर देखने की फिलहाल कोई जरूरत नहीं है, आंसर को वेरीफाई करने के लिए हम काफी कुछ करने वाले हैं। क्वेश्चन आपका है, identify the correct option that describe the act given below. अब ऐसे बहुत सारे एक्ट ब्रिटिशर्स ने लाए थे। एक्ट की क्या खासियत है देखिए, act was passed by the imperial legislative council, मतलब ब्रिटिशर्स के through. The gave power the government to repress political activity, कि इस एक्ट के थ्रू वो किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी को रोक सकते थे। To empower the government to the detain the political prisoners without trial, मतलब कहते हैं ना जो भी आपका जजमेंट है विदाउट ट्रायल, मतलब बिना कोर्ट बिना वकील सीधे सजा। ये कौन सा एक्ट था आप सभी को पता है, ये एक्ट कौन सा है, रॉलेट एक्ट है। तो देखिए इसने एक्ट के बारे में क्या दी, एक्ट का स्ट्रक्चर बताया उसने। क्या बताया, एक्ट का स्ट्रक्चर बताया कि उस, आ, उस एक्ट के अंदर क्या-क्या खासियत थी, राइट। इसके अलावा उसने कुछ और नहीं बताया। अब आपको जब एक्ट की फीचर्स के बारे में पता होगा कि उस एक्ट की क्या-क्या खास बातें थीं, आखिर वो एक्ट पॉपुलर क्यों हुआ और क्यों डिस-, उसको डिसऑनेस्टी का सिंबल माना गया, तो आपको आसानी से याद आ जाएगा कि ये किसकी बात कर रहा है, रॉलेट एक्ट की। यहीं अगर वो प्रेस की बात करता कि गवर्नमेंट को आप क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, तो आप किसकी बात करते हैं, वर्नैकुलर प्रेस एक्ट की बात करते हैं। तो फीचर्स को पकड़िए। चलिए, which place in India Which place in India has an artificial lake to conserve. अब आपको ज्योग्राफी याद आ गई होगी। देखिए पहले तो ये माइंड मैपिंग करनी है कि ये चैप्टर है कहाँ का, तो है कहाँ से, ये है ज्योग्राफी से। ज्योग्राफी में कहाँ से आएगा, सीधी बात है वाटर की बात कर रहा है तो ये कहीं ना कहीं वाटर रिसोर्सेज की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, वाटर रिसोर्सेज की बात कर रहा है। तो वाटर रिसोर्सेज में याद कीजिए हमने पढ़ा था कि, अ, जो इरिगेशन सिस्टम है तो उसमें ट्वेल्थ सेंचुरी में जब इरिगेशन सिस्टम यूज किए जाते थे उसमें पाया जाता था कि लेक का फॉर्मेशन किया जाता था, और उसी में से एक बिगेस्ट आर्टिफिशियल लेक कहां पे बनी थी, भोपाल में। भोपाल कहां है भाई, मध्य प्रदेश में है। क्या वो मध्य प्रदेश की कैपिटल है? जी हाँ सर, वो मध्य प्रदेश की कैपिटल है। चलिए आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पे और देखते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब इसे कहते हैं कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। ये देखिए इस क्वेश्चन के लिए कोई जरूरी नहीं कि आपने बुक में पढ़ा हो, ये बुक में कहीं नहीं मिलेगा। आपके सामने डेटा है, डेटा को आराम से देखते हैं, फिर अपने ऑप्शंस को रिकॉग्नाइज करते हैं और देखते हैं कि यहां पे या क्या सही है। जैसे literacy rate for rural population male में 76% है, फीमेल में 54% है। Literacy rate for rural children in age group of 10 to 14 year, 10 से 14 साल के जो बच्चे हैं उनमें मेल मतलब बॉय किड्स जाते हैं 90% एजुकेशन के लिए, वहीं फीमेल कितना जाती है 87%। और अगर आप बात करें कि परसेंटेज की बात करें तो वही परसेंटेज में जब कन्वर्ट किया जाता है तो 85%, 82%। अगर आप इन दोनों को मिला के अपना आंसर करना चाहें तो बताइए क्या होना चाहिए, male children, male and female या फीमेल। देखने से साफ-साफ लग रहा है कि ओवरऑल सर जो फीमेल का परसेंटेज है वो हर जगह क्या है, लोअर है। किसके कंपैरिजन में, मेल के कंपैरिजन में, तीनों डेटा में। तो as per the given data who has been percentage, least percentage of literacy, साफ दिख रहा है लीस्ट परसेंटेज किसका है, 54। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी फीमेल। चलिए ठीक है, आपके आंसर सही आ रहे हैं। Okay, I can see chapter wise previous year question मिल जाएंगे। Good morning, good morning everyone. चलिए ठीक है, marking scheme का पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। चलिए आप लोगों ने आंसर्स भी किए हैं, लेकिन वहां पे ए आंसर की जगह आंसर क्या होना चाहिए था, डी होना चाहिए था। चलिए फोर्थ क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश कीजिए। Which of the following option represent potential measure that can be taken to mitigate the threat posed by the tiger population biodiversity? अब देखिए ये भी क्या हो गया, ये हो गया आपका कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। अब आपको करना क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन जो मेजर थ्रेट है कि टाइगर पॉपुलेशन या बायोडाइवर्सिटी के लिए उसको कम करेगा या क्या करेगा। तो पहले ऑप्शन पढ़ते हैं, ध्यान से देखिए।
कह रहा है कि मतलब अगर आपको टाइगर्स को बचाना है तो इसमें से कौन सा स्टेप ज्यादा सूटेबल है, तो हम पहले सारे ऑप्शन पढ़ते हैं और उसके बाद डिसाइड करते हैं। जैसे कह रहा है banning hunting giving legal protection to the habitat. अब ये आंसर सही है कि अगर हम बैन कर दें, उसके कानून बना दें कि हंटिंग इलीगल है, तो सीधी बात है टाइगर्स को हम बचा सकते हैं। दूसरा क्या है, prohibition of visit the public into the forest area. चलिए मना तो करना चाहिए कि फॉरेस्ट में जनता ना जाए, लेकिन कई सारे आदिवासी लोग होते हैं, उनका तो सारा जीवन यापन चलता है किससे, जंगलों पे। तो जो डाउटफुल लगे उस पर क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए कि ये डाउटफुल है, अभी मुझे क्लियर नहीं है। Establishing wild life sanctuary national park, जी हाँ ये तो पूरी बात सही है कि हम wild life sanctuary national park बनाएंगे तो वो एरिया प्रोटेक्टेड हो जाएगा। Converting forest into the reserve and protected forest, ये भी सही बात है कि उनको रिजर्व फॉरेस्ट बना दीजिए, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बना दीजिए, तो उस पर्टिकुलर एरिया को हम किसी को एंटर करने नहीं देंगे। तो ध्यान से देखें तो तीन स्टेटमेंट बहुत क्लियर बात करते हैं, वहीं एक स्टेटमेंट आपका डाउट क्रिएट करता है क्योंकि कहीं ना कहीं उतना रिलेवेंट नहीं है। लोग जंगल सफारी के लिए जाते हैं, घूमने जाते हैं, किसी का ऑक्यूपेशन वहीं पे डिपेंड करता है। तो क्या होगा देखिए, अब जिसमें ज्यादा स्टेटमेंट की बात की जा रही है तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो क्या कह रहा है, स्टेटमेंट 1, 3 एंड 4 करेक्ट। वहीं पे क्योंकि 2 डाउटफुल था तो हमने, और क्योंकि ये दो बड़े सॉलिड ऑप्शन है, ये दो तो बड़े सॉलिड ऑप्शन है और ती-, पहला भी अपने आप में सॉलिड ऑप्शन है, तो जो इन तीनों को कंटेन करेगा वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखिए कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन था, सामने ही था। कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन को देख के डरना नहीं है, बल्कि ये आपका काम इतना आसान कर रहा है, स्पेशली वो बच्चे जिनको क्वेश्चन वगैरह लर्न करने में दिक्कत होती है, उनके लिए बड़े आसानी की बात है, काफी कमाल की चीज है। तो डरना नहीं है, इंजॉय करना है, प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज करना है, डरना बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अभी आपको फिफ्थ का आंसर करना है। संभव का क्वेश्चन है कि sir is there any relation between literacy rate and mortality rate. देखिए मोर्टेलिटी रेट की बात करें तो एक तरह से होता है कि इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, जिसमें कि कोई बच्चा जो है पांच, अ, जैसे बच्चा पैदा हुआ एक साल के अंदर उसकी डेथ हो गई किसी भी कारण से। लिटरेसी रेट लिटरेसी की बात करता है कि कोई पर्सन कितना एजुकेटेड है। अब मान लीजिए कि जो बच्चा है उस, या जो बच्चा आने वाला है उसके पेरेंट एजुकेटेड हैं, तो वो अपनी जो भी वाइफ प्रेग्नेंट है या प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन में प्रॉपर प्रिकॉशन लेंगे, you know, उनकी एक अर्निंग अर्निंग स्किल अच्छी होगी, तो वो सारी प्रॉपर टेक केयर ले पाएंगे, तो पॉसिबिलिटी है कि वो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कम हो जाए। डायरेक्टली रिलेट नहीं है, लेकिन एजुकेशन एक ऐसा वेपन है जो सब कुछ सही कर सकता है, तो वो इनडायरेक्टली रिलेट करता है, डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं है। बट हाँ, लिटरेसी रेट अच्छी है तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि मोर्टेलिटी रेट जो है वो काफी डाउन जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यूरोपियन यूनियन ने अपना हेडक्वार्टर किस कंपनी कंट्री को सुना? और आपको ये दिमाग में याद आ जाना चाहिए, पावर शेयरिंग चैप्टर पढ़ाया गया है।
सिविक्स का power sharing chapter. Power sharing में किसके बारे में पढ़ा था हमने? बेल्जियम के बारे में पढ़ा था। बेल्जियम की कैपिटल ब्रुसेल्स सर, क्योंकि बेल्जियम ने ही तो पावर शेयरिंग का कमाल का आइडिया दिखाया, तो यूरोपियन यूनियन ने अपना हेडक्वार्टर कहां बनाया है? ब्रुसेल्स में बनाया है। बहुत ही अच्छा एमसीक्यूज था। आपके माइंड में ये आ जाना चाहिए कि कौन सा, कौन से चैप्टर से रिलेट है। आपको कॉन्सेप्ट को नैरो डाउन करना है। आप जैसे चीजों को नैरो डाउन करेंगे ना, चीजें आपके लिए बहुत आसान होने वाली हैं। आते हैं नेक्स्ट पे। Which of the following statement accurately distinguishes between the majoritism and power sharing? अब देखिए मेजॉरिटिज्म और पावर शेयरिंग। मेजॉरिटिज्म का मतलब क्या होता है? मेजॉरिटी का रूल। और पावर शेयरिंग में क्या होता है? मेजॉरिटी हो या माइनॉरिटी हो, पावर शेयर होना चाहिए। ठीक है, चार स्टेटमेंट पढ़ेंगे। हो सकता है आपको पहला स्टेटमेंट पढ़ते ही आपको लगे कि यही आंसर है, लेकिन आपको हमेशा चारों स्टेटमेंट पढ़ने हैं। कभी-कभी लास्ट वाला भी आंसर हो जाता है, तो आप क्या करेंगे? पहला पढ़ते हैं, Majoritism emphasize the dominance of majority community while power sharing emphasize, कह रहा है मेजॉरिटिज्म बताता है कि डोमिनेंस होगा मेजॉरिटी कंपनी का, वही पावर शेयरिंग करता है कि डिफरेंट ग्रुप्स में पावर शेयर होना चाहिए। बात तो अपने आप में ये पूरी सही कह रहा है। दूसरा, majoritism emphasize the need of consensus, consensus building while power sharing emphasize exclusion of minority. नहीं, पावर शेयरिंग माइनॉरिटी को एक्सक्लूड नहीं करता है, तो ये तो रॉन्ग हो गया। Majoritism emphasize the importance of accommodation minority interest. Majoritism कभी भी माइनॉरिटी के इंटरेस्ट की बात करता ही नहीं है, तो ये बात यहीं गलत हो गई। Majoritism emphasize the need for the peaceful resolution of conflicts while power sharing emphasize the use of force. अब पावर शेयरिंग में फोर्स का यूज नहीं होता, ये एक अपोजिट स्टेटमेंट है। एक्चुअली मेजॉरिटिज्म में फोर्स का यूज होता है, पावर शेयरिंग में पीसफुल सोल्यूशन निकलता है, तो ये भी रॉन्ग हो गया। जैसा कि मैंने बोला पहला पढ़ते ही बता रहा था कि अपने आप में परफेक्ट स्टेटमेंट है, तो आपका आंसर हो गया ए। ठीक है, आप कमेंट में आंसर करते जाइए। ये पीडीएफ के नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएंगे। प्रिंट कल्चर का वन शॉट आपको मिल जाएगा, नो प्रॉब्लम। और डी ऑप्शन करेक्ट आपका आंसर था। प्रिंट कल्चर आपको जल्दी मिल जाएगा, प्रिंट कल्चर, अ, का वन शॉट वीडियो आपको मिल जाएगा, डोंट वरी। फिलहाल आपके अपकमिंग लेक्चर्स में हम कुछ प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज भी लेके आने वाले हैं, और उसकी आपको जो भी शेड्यूल है वो फर्स्ट की डेट से, अ, जो हमारा मंडे से स्टार्ट होगा उसमें आपको पूरा मिल जाएगा। आपको सारे, आप बस चैनल पर बने रहिए, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। There are two statement mark as assertion and reason. Make your answer per the code provided below. याद रखिएगा असर्शन रीजन में क्या होता है, एक पहला अस-, चार ऑप्शन होते हैं। पहला जब असर्शन भी ट्रू हो, रीजन भी ट्रू हो और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो। दूसरा दोनों ट्रू हो, ठीक है। तीसरा एक ट्रू एक गलत, एक ट्रू एक गलत, इस तरह से होता है। क्या कह रहा है, democracy are based on the political equality.
हमारा असर्शन है, एक स्टेटमेंट है कि डेमोक्रेसी पॉलिटिकल इक्वलिटी की बात करता है। जी हाँ, डेमोक्रेसी कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इक्वलिटी के बिना डेमोक्रेसी एग्जिस्ट नहीं करती है। इकोनॉमिक इक्वलिटी हो या ना हो, लेकिन पॉलिटिकल इक्वलिटी डेमोक्रेसी का मेन फीचर है। इकोनॉमिक इक्वलिटी की गारंटी डेमोक्रेसी नहीं देती, लेकिन पॉलिटिकल इक्वलिटी में सबको पार्टिसिपेट करने को मिलेगा, इसकी गारंटी है। ठीक है, तभी तो चाय वाला प्रधानमंत्री है। रीजन है all individual have equal say in the electing representative. Okay, कह रहा है कि हर एक इंडिविजुअल का इक्वल पार्टिसिपेशन है रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करने में, मतलब वन वोट वन वैल्यू, एक इंसान के वोट की वैल्यू एक है। इस हिसाब से जितने भी वोटर इंडिया में है सबकी इक्वल वैल्यू होती है। आप प्राइम मिनिस्टर हो, डीएम हो, आप जब वोट डालते हैं तो आपका वोट वन काउंट किया जाता है, और 18 ईयर प्लस इंडिया के सिटीजन है तो वोटिंग राइट्स आपके हैं ही हैं ही। तो जब आप वो डेमोक्रेसी बना रहे हो पॉलिटिकल इक्वलिटी की, तो कहीं ना कहीं इसके रीजन से बना रहे हो। तो असर्शन भी ट्रू है, रीजन भी ट्रू है, और रीजन अपने स्टेटमेंट को एग्जैक्टली क्या कर रहा है, वेरीफाई कर रहा है कि जी हाँ, इसका रीजन इसके हिसाब से सही है। तो हमेशा याद रखिए जो स्टेटमेंट है उससे क्वेश्चन पूछिए कि डेमोक्रेसी बेस्ड, डेमोक्रेसी में पॉलिटिकल इक्वलिटी होने के लिए क्या चाहिए। पॉलिटिकल इक्वलिटी होने के लिए क्या चाहिए कि सभी इंडिविजुअल का इक्वल शेयर हो जब अपना वो रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करते हैं। क्योंकि इंडिया में क्या है या मोस्ट ऑफ द कंट्री में क्या है, रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ऑप्शन बी, ओके, कोई बात नहीं, चलिए अच्छी बात है, आप लोग के ऑप्शंस आ रहे हैं, बाद में मैं पूछूंगा भी आप लोगों को। चलिए यहां पे आ गया मनी एंड क्रेडिट से क्वेश्चन आया है, मनी एंड क्रेडिट से समझते हैं मनी एंड क्रेडिट का क्वेश्चन क्या है। Rahul has a sack of cotton but he need of wheat and Anshu has a sack of wheat but need cotton. अब राहुल के पास क्या है, कॉटन है, उसको चाहिए वीट, और अनु-, अंशु के पास वीट है, उसको चाहिए कॉटन। ठीक है, ये क्रॉस डिमांड की बात चल रही है। अब बात आप समझिए, डबल कोइंसिडेंस हो गया। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है, आराम से। In case of absence of such condition of wants, याद रखिए कि मान लीजिए कि ऐसी कोइंसिडेंस हो ही ना, ये कोइंसिडेंस बने ही ना, तो they may not exchange their goods, तो फिर वो अपने गुड्स को एक्सचेंज कर नहीं पाएंगे। ठीक है, अगर डबल कोइंसिडेंस नहीं आया, जो उसको चाहिए जो मुझे चाहिए वो बात नहीं बैठी, तो एक्सचेंज तो होने से रहा। Which one of the following would be the best option that describe the mutual exchange and goods and eliminate? तो इनमें से चार ऑप्शंस में से कौन सा बेस्ट ऑप्शन है जो गुड्स के एक्सचेंज को एलिमिनेट कर दे? क्या पॉसिबिलिटी है कि गुड्स का एक्सचेंज जो है हमारा एलिमिनेट हो जाए? कोई पॉसिबिलिटी लग रही है गुड्स का को एलिमिनेट करने के लिए? तो देखते हैं।
पहले तो याद रखिए कि चारों में डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स है, क्योंकि बिना डबल कोइंसिडेंस के बात यहाँ नहीं बनने वाली है। अब कह रहे हैं एक्सचेंज कम्युनिटी गुड्स नहीं, तो याद रखिएगा मनी ही एक ऐसी चीज है, मनी ही एक ऐसी चीज है जो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स को खत्म कर देती है, क्योंकि मनी है तो मुझे वेट नहीं करना है, मैं बेचूँगा, जिसको पैसा होगा वो लेगा, तो मुझे ये नहीं वेट करना पड़ेगा कि कोई मेरे जैसा ही आए, राइट, कोई मेरे जैसा ही आए, ये वेट करने की कोई मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, डी, डी ऑप्शन कि डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स मिलना चाहिए। Democracy in politics and politics in democracy समझा देना, देखिए आराम से समझा दिया जाएगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जब हम, अ, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स की बात करेंगे तो वहाँ पे ये टॉपिक आपको समझा दिया जाएगा, उसके लिए जब भी हम चैप्टर में चलेंगे तो हम जरूर उसके बारे में बात करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। You are a citizen of a country that has a democratic form of government. You want to ensure the system of power sharing. याद रखिएगा, क्लिक कीजिए, आपको इंश्योर करना है कि system of power sharing in your country is effective, that no one branch. Question में ध्यान से पड़ेगा कि आपके यहाँ जो पावर शेयरिंग का सिस्टम है वो इफेक्टिव होना चाहिए और कोई एक ब्रांच के पास एब्सोल्यूट पावर नहीं होनी चाहिए, मतलब किसी एक ब्रांच के पास सारी पावर नहीं होनी चाहिए। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपके लिए ज्यादा सुटेबिलिटी, अ, दिखाएगा, सवाल ये है। तो चलिए देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है, कि कौन सा हमारे लिए सही रहेगा। तो देखिए, all power is concentration in the hands of legislative, बिल्कुल गलत बात। केवल पार्लियामेंट के हाथ में सारी पावर दे देंगे फिर तो नेता लोग देश तबाह कर देंगे। Power divided between the central government and state government and province government which have own sphere of influence. अब आप कहेंगे सर यहाँ पावर शेयरिंग की बात कर रहा है, दरअसल ये पावर शेयरिंग ये अपने आप में फेडरलिज्म है। ये क्या है बेटा, अपने आप में फेडरलिज्म है। तो फेडरलिज्म की बात कर रहा है, हमसे पूछा गया है क्वेश्चन पावर शेयरिंग। फेडरलिज्म और पावर शेयरिंग में डिफरेंस है, ठीक है। फेडरलिज्म में सेंट्रल से स्टेट, स्टेट से प्रोविंस गवर्नमेंट में हम बांटते हैं, तो ये तो पावर शेयरिंग की बात कर रहा है, तो इसको भी हम अभी साइड रखेंगे। Power is separated among the legislative, executive, judicial branches, each branch having its own responsibility. ये आंसर ज्यादा करेक्ट है क्योंकि हमने लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में पावर भी बांटी है, उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनका अपना कार्य करने का तरीका, और ये दो सब एक दूसरे पे इंडिपेंडेंट हैं। तो फिलहाल तो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन क्या हो गया आपका, सी हो गया। फोर्थ ऑप्शन पे भी देख लीजिए, power is shared among the different level of government such as national, regional and local government. ये भी कहीं ना कहीं किसकी बात कर रहा है, फेडरलिज्म की बात कर रहा है। तो ये भी किसकी बात कर दे रहा है, फेडरलिज्म की। तो हमें फेडरलिज्म नहीं बताना था, हमें पावर शेयरिंग, क्योंकि ये वैसे भी दो आंसर आपस में आपको कंफ्लिक्ट क्रिएट कर दे रहे हैं। और याद रखिएगा कि फेडरलिज्म और पावर शेयरिंग का एक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। दोनों चैप्टर पढ़ाए गए हैं। यहाँ तक कोई डाउट, कोई दिक्कत? देखिए मैं पिछले पाँच सालों से पढ़ा रहा हूँ, तो वो एक्सपीरियंस आपको यहाँ काम आएगा कि कैसे शेप करना है, कैसे चीजों को एलिमिनेट करना है। ओके, और ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि एमसीक्यू देखने में इजी लगते हैं। अच्छा देखिए, अब ये जो क्वेश्चन है मैं आपको बता दूं कि जब नया पेपर स्टाइल आया तो ये हुआ कि पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, लेकिन रियलिटी में पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन कई सालों से एग्जाम में आए नहीं है। तो सर कैसे प्रिपेयर करें? देखो यार, कोई इसका शॉर्टकट नहीं है। आप जब पढ़ाते हो, पढ़ते हो तो बुक्स में पिक्चर्स होती हैं, पिक्चर्स को देख लो, इतना अगर आप रिलेट कर जाओ कि किस चैप्टर से है तो काम आपका बन जाएगा। बाकी इसके लिए वीडियो भी बना दूंगा मैं, बट कोई जरूरी नहीं कि एग्जाम में ऐसे ही आए। जैसे ये देखने से आपको आइडिया लग गया होगा कि ये किस की बात कर रहा है, फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट की बात कर रहा है, जहां पे आम जनता गई थी अपने डिमांड्स को लेकर और राजा कहता है चलो हटो, सबको निकाल दिया। तो ये फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट की इमेज है, आपको नेशनलिज्म इन यूरोप में मिल जाएगा। तो कोई कंपलसरी नहीं कि एग्जाम में आएगा, लेकिन हमारी प्रिपरेशन है, हमें बेहतर करके रखनी है, तो हम कोशिश करेंगे कि हम इसको बेटर बना के चले, और क्या आएगा क्या नहीं इसकी गारंटी अभी नहीं पता चलती है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट पे। Which of the following does the symbol crown of oak leaves stand for? ठीक है, तो क्राउन ऑफ ओक लीफ जो थी, ये जो सिंबल था ये किसके लिए? जैसे कि हर एक रिवोल्यूशन में कोई ना कोई सिंबल प्रतीक बनता है, किसी ना किसी चीज को रिप्रेजेंट करता है। तो ये जो हीरो, हीरोइज्म जो दिखाते थे स्ट्रांग विल पावर, उसके बारे में ये बात करती थी। ठीक है, तो ये एमसीक्यूज है। अब आते हैं इस पर, और ये आपको करना है। अब इसका आंसर आप कीजिए, पढ़िए, मैं हैंड दे रहा हूं, आंसर कीजिए। आंसर देख के नहीं करना है, ये आपकी ये है कि चलो बाद में मैच कर लेना, अगली बार से मैं अगली स्लाइड पे आंसर रख दूंगा। समझो, evaluate the impact and opening of foreign trade on the global economy and identify the appropriate statement among the following option. तो हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट है ग्लोबल इकोनॉमी, मतलब ग्लोबलाइजेशन की बात कर रहा है। ग्लोबलाइजेशन जो चैप्टर उसमें दो ही तीन टॉपिक पढ़ने थे, जिसमें व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन भी पढ़ना था, तो वहीं से ये क्वेश्चन है। तो इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, ग्लोबलाइजेशन का क्वेश्चन है, आपने नैरो डाउन कॉन्सेप्ट कर लिया। अब आपके माइंड में ऐसे टिकल होने चाहिए फटाफट फटाफट कि अच्छा ठीक है सर, ये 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 ये। देखिए ग्लोबलाइजेशन होने से हुआ क्या है, the choice of the goods in the market increase, जी हाँ चॉइस बढ़ी है। Producer from the two countries close compete each against and despite the distance, जी हाँ हमने पढ़ा था कि मार्केट इंटीग्रेशन में कि कैसे ही विदेशी कंपनियां इंडिया में कंपटीशन बढ़ा रही हैं, इंडियन कंपनियां विदेशों में कंपटीशन बढ़ा रही हैं। ग्लोबलाइजेशन में कंपटीशन तो तगड़ा है।
Foreign trade thus result into the connecting the market integration. तो जी हाँ, जैसे हमने देखा था कि कंपनी यूएसए की है, प्रोडक्शन चाइना में है, असेंबलिंग ईस्ट यूरोप में है, मार्केट उसकी इंडिया है, एशिया है, तो इंटरलिंक करके इंटीग्रेट करती हैं, मतलब world is a global village बनता है। अच्छा, the quality of product is always good. Sorry, जब भी ऐसे वर्ड यूज किया जाए जो पूरी एक्सट्रीम कंटेंट की बात करते हैं कि ऑलवेज, तो ये डाउटफुल ऑप्शन होता है। कोई जरूरी नहीं है कि ब्रांडेड कंपनी का हमेशा काम सस्ता ही होगा, या चूना लगाया जाता है अच्छा खासा, रेट काफी हाई होता है और रेट के हिसाब से प्रोडक्ट की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती, मार्केटिंग से उठा लेते हैं, तो ये डाउटफुल है। अब ऑप्शन देखते हैं, तो देखिए यहां पे option A statement 1 and 2 are appropriate, option A ये कहता है, बी कहता है 1 2 3 आर अप्रोप्रिएट, सी कहता है all the statement are appropriate और डी कहता है only statement fourth is appropriate. तो कि फोर्थ तो होने से रहा, तो फिर जो भी ऑल की बात करता है वो भी होने से रहा। अब आता है फर्स्ट और ए और बी में, तो 1 और 2 अप्रोप्रिएट कहता है, 3 नहीं, लेकिन गलत है, 3 भी तो है, इंटीग्रेशन तो बड़ा है, तो आंसर कौन सा सही होगा? B option, option number B. तो आपको एलिमिनेट करने भी आना चाहिए। चलिए भाई ठीक है, कमेंट सेक्शन की आपकी बात करते हैं। चलिए ठीक है। अच्छा, तो अनदर डाउट आया है कि ये मार्केट इंटीग्रेशन क्या होता है। जैसे ये देखिए क्या है, आप अभी भी जो अपना मोबाइल यूज कर रहे होंगे, manufacturing most of the company US based या यूरोप बेस्ड चाइना में करवाती है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग सस्ता पड़ता है। वहीं उसको असेंबल करने से लेके पैकेजिंग वो हो सकता है एशिया या कि किसी कंट्री में करवाती हो जहां उनको लेबर चीप पड़ता है, और फिर वो मार्केट जो उनकी बेचने की हो वो फिर यूरोप और यूएसए में ले जाके बेचेंगी और अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। तो इससे क्या हो गया, पांच कॉन्टिनेंट क्या हो गया आपस में इंटर रिलेटेड हो गया, तो इसी को कहते हैं इंटीग्रेशन। ठीक है, चलिए, choose the correct option to complete the statement. If a government provide its citizen a right and means to examine the process of decision. अब आपको बताना है कि एक government provides its citizen a right means to examine the process of decision. कोई गवर्नमेंट जब कोई डिसीजन लेती है तो अपने सिटीजन्स को ऑफर करती है कि come and take a look, मतलब उस डिसीजन को आप भी देख सकते हो या रिव्यू कर सकते हो। इस तरह के गवर्नमेंट को क्या कहते हैं? अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिबल, ट्रांसपेरेंट या स्टेबल। cbse के आंसर के में अकाउंटेबल दिया है, बट ये रॉन्ग है। इस तरह के स्टेटमेंट को कहते हैं अ ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट, कि जहां पे आप सरकार के फैसलों को देख सको, इसे ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट कहते हैं। Not accountable, not responsible. Responsible और अकाउंटेबिलिटी की बात अलग है, लेकिन जब फैसलों को आप रिव्यू कर सको या देख सको तो इस तरह के फॉर्मेशन को क्या कहते हैं?
ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट कहते हैं। तो आपको कोई जरूरी नहीं कि जो आंसर की मैं उसको रट लेना है, आपको अपना दिमाग लगाना है। आपने पढ़ा है, मैंने पढ़ाया है, तो हमें किसके थ्रू जाना है? और ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट के थ्रू जाना है, ठीक है। चलिए, good morning everyone, good morning. आते जाइए और लेक्चर को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। लाइव जुड़े रहेंगे तो लाइव में क्या होता है कि जैसे साथ पढ़ाई हो रही है, कुछ ऐसा हो जाता है, तो वो काफी आपके लिए अच्छी बात हो जाती है, आपकी एक चीजें रिवाइज हो जाएँगी। चलिए, arrange the following statement in sequential order based on the events that shape non-cooperation movement. अब आपको देखिए, ये भी एक तरह का डिस्प्यूटेड क्वेश्चन हो जाएगा आपका। अब आपको इसको सीक्वेंस में डालना है कि सबसे पहले क्या हुआ। चलिए, जनरल डायर जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919, Gandhi ji launch national wide satyagraha 6 अप्रैल 1919। चलिए, forced recruitment carried by the British government and economic hardship faced by the during World War. World War शुरू हुआ था 1914 में, राइट? तो अंडरस्टूड है कि 1914 से लेके 1918-19 तक जब भी ये वर्ल्ड वॉर चला, इसी के बीच में उन्होंने क्या किया होगा, फोर्स रिक्रूटमेंट किया होगा। तो कोई जरूरी नहीं कि 1919 में करने आएँगे। तो ये इवेंट थोड़ा आपका क्या हो जाएगा, फोर्स रिक्रूटमेंट वाला पहले हो जाएगा, तो सेकंड ऑप्शन थोड़ा ज्यादा अर्ली आएगा। इन दोनों में देखा जाए तो फोर्थ ऑप्शन उसके बाद आना चाहिए, और फिर क्या आना चाहिए, फर्स्ट ऑप्शन आना चाहिए। लेकिन रुकिए, अभी हमने एक चीज के बारे में बात नहीं की है, लेकिन क्या यहां से कुछ मिल रहा है जिसमें सर सेकंड पहला है और सेकंड के बाद फर्स्ट अप्रैल को पहले दिखा रहा है, ओके, 13 अप्रैल को पहले दिखा रहा है, फिर वो फोर्थ को दिखा रहा है, तो शायद यहाँ पे डेट में गलती हो, तो चलिए कोई बात नहीं। अगर इसकी रिलेवेंसी को देखा जाए तो ये यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन के थ्रू भी हम जा सकते हैं, लेकिन ये 6 अप्रैल की जगह कुछ और है। ये वाला जो है, defeated the Ottoman emperor of Turkey led to the formation of Khilafat movement. अब देखो, एक अनाउंसमेंट होता है और एक मूवमेंट का चलना होता है, दोनों में फर्क है। इस पे थोड़ा सा डिस्प्यूट हो जाएगा कि वो कैसे इस आंसर को टैकल करते हैं। आपको कुछ वीडियो में ये आंसर में ऐसा बोला जाएगा कि कोई भी ऑप्शन मैच नहीं करता, और कुछ जगह आपको इस पे अलग-अलग बात की जाएगी, क्योंकि मूवमेंट को लॉन्च करना वर्ल्ड वाइड, तो ये सारी अप्रैल 1919 की घटनाएँ हैं। ये भी अप्रैल 1919 की ही घटना है, अप्रैल की नहीं 1919 की घटना है कि ऑटोमन एम्पायर में खिलाफत मूवमेंट हुआ, लेकिन खिलाफत मूवमेंट को अटैच करके चलाया गया था, खिलाफत मूवमेंट को ज्वाइन किया गया था। तो खिलाफत मूवमेंट मेरे ख्याल से सबसे लास्ट में स्टार्ट होगा। तो मुझे ये आंसर एसएससी cbse का अपनी जगह सही लगता है, लेकिन इस पे कई सारे टीचर्स का डिस्प्यूट है, ठीक है। तो उस डिस्प्यूट को आप थोड़ा सा देखते रहिएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा डिस्प्यूटेड आंसर है और कोई बात नहीं है, बट आपको सीक्वेंस अरेंज करना पड़ेगा, तो आपको थोड़ी सी डेट्स याद होनी चाहिए।
Is there is a disruption by transports and lorries refuse to transport village. अब ये भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है एक तरह से, और थोड़ा सा ये सेक्टर ऑफ इंडियन इकोनॉमी से भी हो गया। अब कंडीशन दी गई है कि अगर कहीं पे भी ट्रांसपोर्टेशन या लॉरीज ने विलेज से वेजिटेबल मिल्क ले जाना मना कर दिया अर्बन एरिया में, तो फूड अर्बन एरिया में कम हो जाएगा और वहीं फार्मर्स अपने प्रोडक्ट बेच नहीं पाएंगे। ये हमारी कंडीशन है। इस केस में क्या क्या अफेक्ट होगा, तो देखिए यार, पहले ट्रांसपोर्ट वगैरह क्या दिखाते हैं, सेकेंडरी सेक्टर की बात करते हैं, उनकी कमाई रुकेगी। फार्मर का है तो प्राइमरी सेक्टर की बात करता है, लेकिन वो लाते हैं तो क्या जो लारी से लाता है वो बेच देता है? नहीं ना, जो गाड़ी से आते हैं वो उतरते हैं, फिर शॉपकीपर्स उसको खरीदते हैं, फिर वो शॉप के थ्रू बेची जाती है। जब शॉप के थ्रू वो बेची गई तो वो किसमें आ गए, टर्टरी सेक्टर में। मतलब कि तीनों के तीनों सेक्टर ऑफ इकोनॉमी पे इसका फर्क पड़ेगा। Everything is interconnected and interlinked, तो उसके अकॉर्डिंग यहां पे आ जाइए। चलिए, consider the statement given below and choose the correct answer. देखिए अब यहां पे आ गई प्रिंटिंग प्रेस की बात। जैसे आपने बोला ना कि प्रिंटिंग प्रेस वाला बताइए, तो यहां पे ध्यान से देखिए, option B okay correct answer था आपका। चलिए very good Lakshmi ji. Statement 1, Western printing techniques and mechanical press were imported in 19th century as Western power established their outpost in China. चलिए ठीक है, स्टेटमेंट एक तो करेक्ट लग रहा है कि वेस्टर्न टेक्निक स्पीच में बात करें तो चाइना में इनके आउटपोस्ट नाइनटीन सेंचुरी में लगाए गए, चाइना में पेपर बनाने से लेके प्रिंटिंग का काम किया गया। Statement 2, Beijing become the hub of new print culture catering to western style school. नहीं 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 नहीं, बीजिंग वेस्टर्न स्टाइल स्कूलिंग के लिए, कैटरिंग के लिए नहीं। और यहां पे ये क्या बोल रहे हैं कि टेक्निक्स लगा के क्या किया गया चाइना में, चाइना में क्या कर दिया गया, स्टैब्लिश कर दिया गया प्रिंटिंग प्रेस को। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बीजिंग न्यू प्रिंटिंग कल्चर का हब बन गया और वो वेस्टर्न स्टाइल स्कूलों की कैटरिंग करने लगा। ये जो रीजन है ये कहीं से भी स्टेटमेंट कहीं से भी ट्रू नहीं है, इस स्टेटमेंट का ये रीजन नहीं है। तो यहां पे आंसर क्या हो गया कि statement A is only correct और रीजन असर्शन करेक्ट है और रीजन फॉल्स हो गया। असर्शन करेक्ट हो गया और रीजन क्या हो गया, फॉल्स हो गया। इसलिए आपको यहां पे ध्यान देना है। देखिए आप अभी वीडियो को ही शेयर कर दीजिए, आपको, अ, कमेंट बॉक्स में लिंक मिल गई है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें, वो ज्वाइन कर सकते हैं। चीजों को नैरो डाउन करना सीखें, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, ये याद रखिएगा आप। चलिए यहां लिखा है M gave his friend clues about a type of soil. अब देखिए ये भी अपने आप में ज्योग्राफी का सॉइल से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया। एम को चलो भाई मनोज मान लेते हैं, मनोज जी हमारे साथ हैं, तो मन-, एम फॉर मनोज, ठीक है। मनोज जी ने अपने दोस्त को बताया कि एक टाइप ऑफ सॉइल है जो कॉटन के लिए अच्छी है। अब कॉटन का नाम सुनते ही अगर आपको मैप याद है तो आपको गुजरात, महाराष्ट्र, थोड़ा सा मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश जैसे कुछ जगहों के नाम याद आ रहे होंगे। और क्यों याद आ रहे होंगे, उसका रीजन क्या है, आपके माइंड में ब्लैक सॉइल जैसा वर्ड याद आ रहा होगा कि सबसे ज्यादा सुटेबल कौन सी होती है, ब्लैक सॉइल होती है। अब आपके माइंड में ब्लैक सॉइल के फीचर हिट हो जाने चाहिए, इतना कुछ आपके कहाँ चलना चाहिए, माइंड में चलना चाहिए। तो which clue provide by M, Manoj ji का कौन सा क्लू सबसे बढ़िया क्लू माना जाएगा टाइप्स ऑफ सॉइल के बारे में? तो देखिए मनोज जी कहते हैं it is well known for its capacity to hold moisture. क्या ब्लैक सॉइल मॉइस्चर होल्ड करती है? जी हाँ, ब्लैक सॉइल मॉइस्चर होल्ड करने में कमाल की है। पहला स्टेटमेंट सही हो गया। It turns yellow when hydrated, जब पा-, नहीं नहीं येलो तो कन्वर्ट नहीं होती, उसमें कितना भी पानी डालो, तो ये तो गलत हो गया। It is rich in kankars and nodules, नहीं कंकड़ीली नहीं होती है मिट्टी। It is a well drained loamy soil, नहीं लोमी, ये सब तो एलुवियल की, मतलब ये किसकी बता रहा है, नीचे जो बोला है ना ये तीनों, ये तीनों अलुवियल के बारे में बोल रहा है, तो ये अलुवियल सॉइल के बारे में बता दिया। तो मनोज जी के दिए गए सारे क्लू में केवल क्लू वन काम आने वाला है। अपने दोस्त के लिए मनोज जी ने केवल एक क्लू दिया ब्लैक सॉइल का और तीन दे दिए अलुवियल के। मनोज जी तो खेल गए यहाँ पे, लेकिन उनका जो दोस्त है वो चालाक है आपकी तरह। तो उसने क्या कहा, बाबू हमने ज्योग्राफी पढ़ी है, और जब हमने ज्योग्राफी पढ़ी है तो करिया मिट्टी क्या होती है काली, ये हमको पता है, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। Choose the right option to fill in the blanks. The emergence is directly connected to the rise of political party. किस तरह की चीजों के रीजन से पॉलिटिकल पार्टीज बनी, किसकी इमरजेंस से? Monetary democracy, direct democracy. Direct democracy में पॉलिटिकल पार्टी का कोई काम नहीं होता। Constitutional democracy, representative democracy. Correct answer आपका होगा रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। क्यों भाई? रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी से ही तो पॉलिटिकल पार्टीज बनती हैं, क्योंकि आपको रिप्रेजेंटेटिव चुनना है तो रिप्रेजेंटेटिव सेम विचारधारा वाले पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे, फिर इलेक्शन लड़ेंगे, तो <clears throat> ये इसी की उपज है, ये दोनों डायरेक्टली रिलेटेड है, तो इजी क्वेश्चन था। चलिए हम फिनिश करने वाले हैं अपने MCQs. The process of integration between different country is called globalization. ये ग्लोबलाइजेशन की डेफिनेशन पूछा है, तो बहुत ही इजी, ऐसे आपको कुछ बहुत ही इजी क्वेश्चन भी मिलने वाले हैं। ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, अलग ग्लोबल, ग्लोबल, ग्लोबल वर्ड से ही क्लियर होता है अपने आप में, ये वर्ड ही अपने आप में डेफिनेशन है, ठीक है।
चलिए next, which of the following statement is incorrect keeping the requirement of formation of the government. याद रखिएगा, कह रहा है इज करेक्ट। गवर्नमेंट के फॉर्मेशन के रिक्वायरमेंट के लिए कौन सा यहाँ पे सही है। अब पहले पढ़िए स्टेटमेंट क्या है। It is possible for independent candidate to form a government. Statement 1 कह रहा है कि एक इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट क्या गवर्नमेंट फॉर्म कर सकता है। पहले तो देखिए इंडिया के सिस्टम के हिसाब से देखा जाए तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो किसी भी पार्टी से जुड़े ना हो, इंडिपेंडेंटली लड़े हो, किसी पार्टी के सिंबल के अंदर नहीं लड़े हो, ऐसे कुछ 500 से ऊपर की सीटें हैं, 10-12 कैंडिडेट आ पाते हैं ऑल ओवर इंडिया, तो मुश्किल है कि ये बना पाए। तो एक थोड़ा डाउटफुल है, ये क्या है, थोड़ा डाउटफुल है, लेकिन पॉसिबिलिटी होती है कि सब इकट्ठा आ जाए तो बना लेंगे। Government formation is exclusively reserve for the political parties. Government का फॉर्मेशन टोटली पॉलिटिकल पार्टीज के लिए रिजर्व रखा गया है। अगर हम इस स्टेटमेंट में थोड़ी सी सच्चाई मानते हैं तो ये भी डाउटफुल है। ये तो कन्फर्म है कि गवर्नमेंट कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाती है क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज के नंबर ऑफ मेंबर्स ज्यादा जीतते हैं, लेकिन कहीं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीत के मिल गए तो बना तो सकते हैं, तो एक्सक्लूसिव नहीं है। ये बात अलग है कि वही जीतती हैं, लेकिन एक्सक्लूसिव राइट्स नहीं रख देंगे कि तुम पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर नहीं हो तो तुम गवर्नमेंट फॉर्म नहीं करोगे। Third, the formation of government is limited only elected parties. वही बात कर दी गई कि केवल इलेक्टेड पार्टीज ही बना सकती है। अपने आप में स्टेटमेंट सही है कि पार्टी इलेक्ट हुई है तभी बनाएगी, लेकिन क्या इसके अलावा चारों ऑप्शन पढ़ने कोई बेटर स्टेटमेंट मिल रहा है? Government can only be formed by political party that are elected and hold a majority. देखिए कहीं ना कहीं क्या है, सारा गेम पॉलिटिकल पार्टीज में किसका है, मेजॉरिटी का है। फिर आप इंडिविजुअल हो, पॉलिटिकल पार्टीज हो, छोटी पार्टी हो, जो भी पार्टी हो। तो एक स्टेटमेंट ऐसा है जो पॉलिटिकल पार्टीज की बात कर रहा है, उनके इलेक्टेड होने की बात कर रहा है और मेजॉरिटी होल्ड होने की बात कर रहा है। तो सबसे जो बेस्ट, अ, हमको दिख रहा है वो फोर्थ है। तो आप जो भी आंसर चूज करेंगे उसमें फोर्थ होना चाहिए। Statement 1 and 2 are right, fourth है इसमें नहीं। 1 2 एंड 3 आर राइट, फोर्थ है ही नहीं, सबसे बेस्ट ऑप्शन 4 है। थर्ड इज राइट नहीं, ओनली फोर्थ इज राइट कह सकते हैं, ओनली फोर्थ इज राइट, क्योंकि फोर्थ को इंक्लूड करने वाला इसमें से कोई भी ऑप्शन होता, अगर यहाँ फोर्थ होता तो मैं इसके थ्रू जाता, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पॉसिबिलिटीज बनती हैं, पॉसिबिलिटीज हैं, लेकिन रियलिटी में ट्रेंडिंग नहीं है, ये ट्रेंडिंग पॉसिबिलिटीज नहीं है, प्रैक्टिकल में ये पॉसिबल नहीं होता, प्रैक्टिकली कोई प्रैक्टिकल चीजें ये नहीं है, प्रैक्टिकल में ये ज्यादा वर्क करता है। तो हमें कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बनाए जाएँगे चैप्टर से रिलेट करके भी, तो आपकी चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग कितनी है ये बहुत ज्यादा क्लियरेंस है। तो डाउटेबल स्टेटमेंट को ऐसे करें, चार सारे स्टेटमेंट को पढ़ के तभी आंसर करना है, भले ही पहले में आंसर आपको दिख जाए। चलिए भाई, आप लोग के कोई डाउट्स हैं तो देख लिए जाए। ओके, यहाँ पे चलिए ठीक है, आंसर भी आप कर रहे हैं तो ये अच्छी बात है, कोई बात नहीं, कंटिन्यू करते रहिए। मिलते हैं आप लोगों से अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, आते हैं, चलिए last question. There are two statement mark as assertion and reason. Mark answer as per the codes provided below. अब असर्शन रीजन का क्वेश्चन आ गया, ध्यान से पढ़िए। India is a country with a multi party system setup. अपने आप में पूरा स्टेटमेंट सही है, इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है। अब इंडिया मल्टी पार्टी सिस्टम क्यों है, अगर इसका आंसर मुझे इस स्टेटमेंट में मिल गया तो मैं कहूंगा रीजन ट्रू के साथ करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, अगर इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर दे। The multi party system often appear very messy and leads to the political instability. अपने आप में ये सही है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, हमेशा एक दूसरे, एक पार्टी से दूसरे पार्टी में भागते रहते हैं इलेक्शन के बाद या इलेक्शन से पहले। लेकिन क्या इसी रीजन से इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम बनाया गया है? नहीं, रीजन ये नहीं है। इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम बनाया गया क्योंकि रीजनल डाइवर्सिटी, कल्चरल डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, इसको रीजन से देख के मल्टी पार्टी सिस्टम बनाया गया। तो इस स्टेटमेंट को ये डिफाइन नहीं कर रहा, लेकिन सही तो दोनों है। तो assertion is true, reason is true, but reason is not the correct explanation of assertion. इसको तो हमेशा क्वेश्चन मार्क लगाइए और पूछे कि क्या तुम इसको डिफाइन करते हो। अगर डिफाइन करते हो तो भले ये बात सही है, लेकिन इसको डिफाइन नहीं कर रही है, ये याद रखिएगा। ये तरीके होते हैं। तो आपके 20 में से कितने मार्क्स आए कमेंट करके बताइएगा कि भाई जैसे कुछ cbse की भी, अ, गलतियां थी, क्या उसके बाद भी आपके 20 में 20 आए हैं, 20 में 18 आए हैं, 17 आए हैं, ऐसा कुछ है तो आप कमेंट जरूर करें, ठीक है। चलिए अब आते हैं वेरी शॉर्ट आंसर्स पे, सेक्शन बी पे। चार यहां क्वेश्चन है, जितना बोला जाएगा उतना ही लिखना है, तो हम बस देखते चलेंगे कि क्या-क्या पॉइंट मेंशन करने हैं और क्या-क्या पॉइंट नहीं मेंशन करने हैं, ये हमें पता होना चाहिए। और किस चैप्टर से क्वेश्चन है, 8 मार्क्स का है, उठाते हैं। चलिए अभी तक आपने कितने मार्क्स कवर किए हैं, 20। अब आप कितने कवर करने जा रहे हैं, 8। तो 28 मार्क का करने वाले हैं और 20 मार्क तो आपको स्कूल से लेना है, तो जो स्कूल से लेना है वो तो आप ले ही लोगे। चलो भाई आप 100 में 50-50 होने वाले हो, आ जाओ। अब देखिए एक कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में कितना अच्छा है, कह रहा है स्टडी द मैप थॉरली और बताओ कि बेल्जियम में दो डोमिनेंट लैंग्वेज कौन सी है, और यही आंसर दे रखा है। ये ब्रुसेल्स वाला एरिया है, ये वलोन फ्रेंच स्पीकिंग कह रहा है, जर्मन स्पीकिंग को साइड में कर दिया है और डच स्पीकिंग। तो आपको बस क्या लिख देना है, ये एक स्टेटमेंट का जितना पूछा है उतना ही, कि the language that dominantly represent in Belgium is Dutch and French, क्योंकि जर्मन केवल 1% बोली जाती है, तो ज्यादा सोचना नहीं है, जितना पूछा इसके 2 मार्क्स मिल गए, क्या बात है, जलवा है। चलिए, traders and travellers introduce new crop to the land they travelled, Sustain this statement with illustration. Example दीजिए कि जो ट्रेडर्स हैं और ट्रेवलर्स हैं उन्होंने न्यू क्रॉप्स को इंट्रोड्यूस किया। तो देखिए जो ऑप्शन cbse ने दिए हैं, देखिए इसमें आपको कोई दो पॉइंट लिखना है, याद रखिएगा तीन है, आप कोई भी दो पॉइंट लिख सकते हैं, इसमें से आपके ऊपर मैटर करता है। एक आंसर दिया है कि it is believe that noodles travel west from the China to become spaghetti and perhaps Arab traders took pasta to the fifth century in Sicily island of Italy, right, okay. तो ये पास्ता के बारे में और नूडल्स के बारे में, क्योंकि नूडल्स चाइना से फेमस हो गया, पास्ता फेमस हो गया इटली से, इटली से, not Italy, it's Italy, okay. Similar food was in India and Japan also find out किए जाते थे। तो ये पता नहीं चला कि इनका बेस कहां से है, ठीक है। दूसरा, मेनी ऑफ कॉमन फूड जैसे पोटैटो, सोया, ग्राउंडनट्स, मेज, टोमेटो या चिली, स्वीट पोटैटो, ये सब तब तक हम नहीं जानते थे जब तक कोलंबस ने एक्सीडेंटली अमेरिका की खोज नहीं की। नेटिव अमेरिकन ये फूड उगाते थे, बाद में वो उनके थ्रू ट्रेवल होके इधर आ गया। तो ये आपको है। इसके अलावा आप इसमें अपनी लैंग्वेज यूज कीजिए, आपकी लैंग्वेज में कोई दिक्कत नहीं आएगी, इसकी गारंटी मैं देता हूं, लैंग्वेज यूज करने में कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, Mister Pilani is from Tamil Nadu, wishes to cultivate either tea और wheat. Which of the crops out of two can he cultivate in his state? अब देखिए कहां से है, तमिलनाडु से है, तो ज्योग्राफी में है। इसके आंसर पे जाने से पहले आपके माइंड में क्या आना चाहिए, तमिलनाडु है, तमिलनाडु इक्वेटर के नजदीक है, तो इक्वेटोरियल क्लाइमेट है। इक्वेटोरियल क्लाइमेट में वीट होगा कि टी होगा? वीट को चाहिए ठंडी, तो ये नॉर्थ इंडिया में पड़ती है, तो ये पंजाब से लेके बिहार तक का बेल्ट पकड़ लो, इधर होता है। तो अंडरस्टूड है कि वीट तो नहीं होगी, टी होगा। टी को क्या चाहिए, रेन शावर चाहिए, हिली स्लोप चाहिए, नॉर्दर्न प्लेन में कहाँ ही मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी विंटर सीजन नहीं चाहिए, इक्वेटोरियल क्लाइमेट चाहिए। इक्वेटोरियल क्लाइमेट भी कहाँ मिलेगा, तमिलनाडु में मिलेगा। तो tea plant he will grow well because tea, अब अब टी को क्या चाहिए, tropical and sub tropical climate चाहिए, deep and fertile and well drilled laterite soil चाहिए, और अलुवियल सॉइल मिलती है। वीट काम होता है बेसिकली अलुवियल सॉइल पे ज्यादा होता है, ठीक है, जो ह्यूमस और ऑर्गेनिक मैटर में हो। टी बुशेस को warm and moist, frost free, frost free का मतलब जहां पे कोहरा, ओस, पाला ना पड़ता हो, ये सारी चीजें वीट के लिए ज्यादा सही मानी जाती हैं। तो इस हिसाब से वो क्या उगाएंगे, टी उगाएंगे। और उसका रीजन क्या है, तो टी से सुटेबल जो भी चीजें टी प्लांटेशन के लिए रिक्वायरमेंट है वो लिख दीजिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इसका आंसर आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। चलिए भाई, और किसी के यहाँ पे कमेंट हमको यहाँ दिख रहे हैं, हाँ चलिए।
I can see, okay okay, I got your point. ठीक है, चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। मजा आ रहा है ना, बस इतना ही चाहिए कि आपको समझ में आ रहा है। Mention any two reason to state that India is a federal country. आपको बताना है दो ऐसे रीजन कि इंडिया एक फेडरल कंट्री है। आपको दो से ज्यादा पता है, लेकिन आपको दो रीजन रखते हैं। फेडरल का मतलब क्या हो गया? डिवीजन ऑफ पावर फर्स्टली सरकार वाइज होना चाहिए। तो आप कहेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली हमारे मेंशन क्या है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट को दोनों के सेपरेट एरिया ऑफ जुरिडिक्शन है। सेवेंथ शेड्यूल जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की है उसमें तीन लिस्ट है, कौन सी? Union, state and concurrent list है। यूनियन में यूनियन की बात की गई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या रूल बनाएगी, स्टेट में स्टेट की बात की है, कंकरेंट में दो, दोनों के कॉमन टॉपिक आएंगे। फिर हमारे यहाँ जुडिशरी क्या है, इंडिपेंडेंट है। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो उसका अपना इंडिपेंडेंट है, हाई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, और ये एक अलग ब्रांच है, इसका लेजिस्लेटिव का इस पे कोई इंपैक्ट नहीं है। Representation of states, central level पे राज्यसभा का फॉर्मेशन ऐसा किया गया है कि वहां पे जिसकी स्टेट में सरकारें ज्यादा होंगी वो राज्यसभा को डोमिनेट करेगा। तो इस तरह से क्या किया गया, upper house of Indian parliament, state and union territory of India, उसके मेंबर राज्यसभा में इलेक्ट होते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो राज्यसभा का जो है ना फॉर्मेशन, उसका इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, और वो कहां से चुन के आते हैं, वो चुन के आते हैं राज्यों के अंदर से। तो ये बड़ी अच्छी बात होती है। तो इससे क्या होता है कि जो स्टेट है वो एटलीस्ट राज्यसभा में तो अपना रिप्रेजेंटेशन रखते ही रखते हैं, लोकसभा का इलेक्शन होना होता है। तो ये सारे रीजन है। आप इसके अलावा भी रीजन दे सकते हो और इसमें से कोई दो रीजन भी देंगे तो आपका काम चल जाएगा, क्योंकि टू मार्क का है और यहाँ पे आपके टू मार्क्स के क्वेश्चन ओवर होते हैं। अब आते हैं सेक्शन सी पे, शॉर्ट आंसर्स पे। याद रखिएगा थ्री मार्क का ईच है। तो अभी तक आपने 48 किया था आउट ऑफ 100, अब 48 में 15 और ऐड कर लीजिए, ठीक है, 63, 60% मार्क्स आप कवर करने वाले हैं। अच्छी बात है ना, फटाफट ये यही फॉर्मेट होगा। अब ध्यान से देखिए, provide evidence to support the claim that print culture had a significant impact on the social. आपको क्या करना है, एविडेंस प्रोवाइड करने हैं कि प्रिंट कल्चर से वुमेन्स की लाइफ में इंडिया में काफी चेंज आया है। अब देखिए इसने तीन पॉइंट लिखे हैं, बेसिकली वैसे भी थ्री मार्क का है तो थ्री पॉइंट। अब कोई पॉइंट आपका बिगर हो सकता है और कोई पॉइंट क्या हो सकता है, छोटा हो सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो देखते हैं क्या है। द राइज ऑफ, देखिए अब सीधी बात है, आपको पॉइंट कैसे लिखना है। प्रिंट कल्चर पहले क्या होगा, जब प्रिंटिंग प्रिंट मीडिया आएगा तो वुमेन्स को स्टडी करने के लिए, अपनी बात रखने के लिए, थॉट्स रखने के लिए, नई चीजों को जानने के लिए ज़्यादा ऑप्शन मिलेंगे, एजुकेशन रेट बढ़ेगा, वही सारी चीजें मेंशन है।
कि the printing press allowed women to access, देखिए information, knowledge and idea that were previously inaccessible. पहले वो नहीं थी, उनकी अप्रोच में नहीं थी, लेकिन जब चीजें प्रिंट होने लगी तो चीजें उनके घर में भी पहुँचने लगी अखबारों के टर्म में, ठीक है। इससे क्या हो गया, अब वो अपने भी आइडियाज, ओपिनियन सोशल इश्यूज पे रख सकते थे, जैसे एजुकेशन, जेंडर इक्वालिटी की बात। लिबरल हाउस होल्ड का मतलब ऐसे जो बड़े लिखे बड़े घर के पैसे वाले लोग थे, उन्होंने अपनी महिलाओं को पढ़ना, पढ़ाना शुरू किया, इसका फायदा यह हुआ। तीसरा, इन ईस्ट बंगाल रसमुद्री देवी, एक यंग मैरिड गर्ल जो बहुत ही ऑर्थोडॉक्स हाउस होल्ड थी, पुराने विचारधारा में थी, उन्होंने सीक्रेटली लर्न किया अपने किचन में और अपनी autobiography Amar Jiban, first full length autobiography थी ये, अमर जीवान लिखी। तो ये किसके रीजन से लिखी? इसी प्रिंट कल्चर के रीजन से लिखी। तो इंडियन वुमेन्स की लाइफ में एक रिवोल्यूशनरी चेंज प्रिंट कल्चर ने लाया। तो इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है। आप इसके अलावा भी कोई भी रिलेवेंट पॉइंट आप लिख सकते हैं, रिलेवेंट पॉइंट हो तो आप लिख सकते हैं, किसी और का भी एग्जांपल आप दे सकते हैं। देखिए ये सारे छह ऑप्शन पॉइंट, अब आप इतना बड़ा आंसर आप नहीं लिखेंगे, लेकिन जो भी रिलेवेंट ऑप्शन है वो आप लिख सकते हैं, किसी और का देखिए। देखिए इन्होंने कालीबाई देवी का दिया है, महाराष्ट्र में ताराबाई शिंदे हैं, पंडित रामाबाई रोड, इन सब के बारे में रिलेवेंट पॉइंट है। छह दिए आपको, तीन लिखने हैं, एनी थ्री रिलेवेंट पॉइंट। तो ऐसे आपको भर के याद है, टाइम है तो लिख दीजिए, बट लिखना तीन ही है, मार्क्स आपको उसी के मिलने वाले हैं। चलिए <clears throat> फिर देखिए, अब ये है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन। क्या है? कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है। ध्यान से देखिए, इसमें एक कंडीशन दी है। A worker in an urban area who was working in a small factory was not paid his wages properly. He was forced to work extra hour under the poor working condition. There were no job security. अब प्रॉब्लम ये है कि बाद में वो पुश कार्ट बेचता है, पुश कार्ट में इलेक्ट्रिकल चीजें बेच रहा है। सवाल ये कि वर्कर कैसा है, क्या ये इंजीनियर टाइप का था, मिस्त्री टाइप का था या फार्मर टाइप का था, ये नहीं पता। लेकिन अगर फार्मर टाइप का होता तो उसकी कंडीशन में फार्मर्स के रिलेटेड आंसर लिखते हैं। तो आप अज्यूम कर लीजिए इसको कि किसी भी टाइप का वर्कर, आपका आंसर इससे टोटली डिफरेंट हो सकता है। Your answer can be totally different from here, okay. जो भी आंसर इसमें दिया है, कोई जरूरी नहीं कि आप उसको एक नॉर्मल, कोई भी जिस तरह का आपने वर्कर अज्यूम किया, आपको रीजन देने की सरकार क्या कर सकती है। तो देखो यार, पहली बात क्या है, वो जिस भी फैक्ट्री में वर्क करता हो, चाहे वो दूध की कंपनी है, किसान के इक्विपमेंट बनाती है, कोई भी बनाती है, गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन होना चाहिए कि छोटी फैक्ट्री या अनऑर्गेनाइज फैक्ट्रीज को ऑर्गेनाइज करके उसको रजिस्टर्ड करें। फिर जो मिनिमम बेयर लॉ है, जैसे सफाई का, मिनिमम मजदूरी का, वर्किंग आवर का, इन सबको कैलकुलेट करें। तो वही लिखा है, small factory registered by the government and उनको रूल रेगुलेशन फॉलो करने हैं, minimum wages, payment of gratuity, shops establishment act, सब। गवर्नमेंट अब क्या कर सकती है, ऐसे लोगों के लिए small loan scheme government already निकालती है, ताकि वो लोन लेके अपना बिजनेस या व्यापार स्टार्ट कर सकें।
और वर्कर्स को मेडिकल बेनिफिट्स मिलें फैक्ट्री के अंदर, इंश्योर करे ड्रिंकिंग वाटर सेफ, मतलब प्रॉपर हाइजीन मेंटेन किया जाए। तो ये सारी चीजें भी हो सकती है। इसके अलावा आपको जो भी लगता है कि उसको हेल्थ इंश्योरेंस मिलना चाहिए, राइट, मिनिमम, अ, टेन्योर फिक्स होना चाहिए कि इतने साल तक तो रखना ही रखना है, एक प्रॉपर नोटिस देना चाहिए निकालने के लिए, ओके, एक नोटिस पीरियड सर्व करना चाहिए। ये सारे जो लॉ हैं वो आप यहाँ लिख सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप उसको किस तरह का वर्कर अज्यूम करते हैं। मैंने कहा ना, पॉइंट्स मोटे मोटा यही होंगे, लैंग्वेज पूरी डिफरेंट हो सकती है, पॉइंट के भी तरीके अलग हो सकते हैं, आपकी अपनी लैंग्वेज है, मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में कहीं ना कहीं बच्चा क्या चाहता है एग्जामिनर, कि आपकी सोच कैसी है आपने, क्योंकि सोशल एक मतलब कहते हैं ना लाइफ लिविंग सब्जेक्ट है जिसको आप जीते हो, सराउंडिंग में देखते हो, तो सराउंडिंग में देखो, सोचो आपको क्या लगता है कि आपके पढ़ाई के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या ऐसा होना चाहिए था कि ये चीजें सही होती, और उसको लिखिए, उसमें दिक्कत नहीं आती है। चलिए अब एक और आ गया, मनरेगा से रिलेटेड क्वेश्चन है ये कि जो मिस्टर पवन है, he had a create a more job, increase the income of the people village under the MNREGA. Mister Pawan head है, मुखिया है, मनरेगा के थ्रू क्या क्या कर सकते हैं। अभी बजट आया उसमें मनरेगा का बजट बढ़ा। देखिए मनरेगा होती क्या है, गाँव में गाँव के लोगों को 100 डेज गारंटीड रोजगार प्रोवाइड करने का काम है मनरेगा का। मनरेगा में क्या कर सकते हैं, पहले वो क्या करते हैं, गाँव की लेक या सारी चीजों की सफाई करवा दे, सफाई करा दे, हाइजीन बढ़ेगा, अच्छा रहेगा और लोगों को उसमें काम मिलेगा। दूसरा, गाँव के रोड का कंस्ट्रक्शन अच्छा करवा दे, अगर रोड का कंस्ट्रक्शन अच्छा हो गया तो वेल कनेक्टेड हो गए, तो उस, उस पर फिर क्या है, लोग आने जाने में आसानी होगी। जब आने जाने में आसानी होगी तो गाँव के ही कुछ लोग उस पर ट्रांसपोर्ट में ऑटो रिक्शा डाल दे, बैलगाड़ी डाल दे, हाथ गाड़ी डाल दे, तो उससे क्या हो गया, कनेक्टिविटी बढ़ गई, एक इनकम बढ़ गया, उधर फिर किसी ने शॉप खोल लिया, you know एक चीज दूसरे से रिलेट करती है और फिर उस मार्केट का विस्तार होता है। ठीक है। तीसरा वो क्या कर सकते हैं, वो कुछ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज खुलवा सकते हैं, जैसे कोऑपरेटिव ऑफ मिल्क है, गाँव में मिल्क प्रोडक्शन होता ही होता है, तो उससे वो रिलेट कर सकते हैं। इस तरह के कोई भी ऑप्शन जो आपके माइंड में सजेस्ट होते हैं कि मनरेगा के थ्रू ये काम एज अ ग्राम प्रधान वो करवा सकता है जिससे इकोनॉमिक स्थिति सुधर जाए, तो वो कर सकते हैं ना। तो वही है, विलेज का रोड कंस्ट्रक्शन है, कोऑपरेटिव मिल्क सोसाइटी खोल दें, कंस्ट्रक्शन वर्क करवा दें, थोड़ा सा हॉस्पिटल बनवा दें, स्कूल की रिपेयरिंग करवा दें, ऐसे बहुत सारे जगहों पे वो खर्च कर सकते हैं जिससे कि कंटिन्यू लोगों को जॉब मिलती रहे। ठीक है। Agriculture give boost to the industrial sector, justify your statement with any three relevant point. अब एग्रीकल्चर का क्या है, एग्रीकल्चर रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। क्या प्रोवाइड करता है, रॉ मटेरियल। अब जो चीज रॉ मटेरियल प्रोवाइड करेगी तो अंडरस्टूड है कि अगर एग्रीकल्चर में बूस्ट आएगा तो रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी सस्ती और अच्छे अमाउंट में होगी और उसका ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होगा। तो जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको रॉ मटेरियल सस्ता पड़ेगा, वो बल्क में खरीदेगा तो वो रिड्यूस करेगा अपने भी चार्जेस और फिर उसकी डिमांड बढ़ सकती है कम दाम के कारण, ठीक है। तो सेकेंडरी बढ़ा तो जो फाइनल कंज्यूमर है उसके पास भी उसकी परचेजिंग पावर बढ़ जाएगी, तो हो सकता है वो कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट कर ले या वेरियस टाइप्स ऑफ गुड्स खरीद ले। दूसरा, जब एग्रीकल्चर को बूस्ट करेंगे तो एग्रीकल्चर एक लेबर इंटेंसिव सेक्टर है। अगर वो लेबर इंटेंसिव सेक्टर है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को एग्रीकल्चर में क्या मिलेगा, रोजगार मिलेगा, क्योंकि डिमांड बढ़ेगी। तीसरा, अब ये समझिए एग्रीकल्चर अब टेक्नोलॉजी बेस है तो फार्मर्स को क्या होना है, बहुत सारे इक्विपमेंट्स खरीदने पड़ते हैं और ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्री है जो फार्मर बेस्ड इक्विपमेंट्स बनाते हैं। तो फार्मर जब ज़्यादा इक्विपमेंट खरीदेगा तो उन इंडस्ट्रीज की भी क्या होगी, डिमांड बढ़ेगी और उनका भी सेकेंडरी सेक्टर मूव करेगा। प्लस उनमें जो काम करते हैं एम्प्लॉयज उनका भी रोजगार का बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगी। फार्मर का सेक्टर मूव होगा तो फार्मर के पास पैसे आएंगे, पैसे ज़्यादा आएंगे तो वो भी अपनी इच्छाओं को बढ़ाएगा, वो थोड़ा सा लेवेशियस लाइफ जीना चाहेगा, अलग अलग जगहों पे खर्च करेगा। फिर वो जिन कंपनियों की प्रोडक्ट खरीदेगा उन कंपनियों का भी क्या है, इनकम जनरेट होगा, फिर वो अपने एम्प्लॉयज ज़्यादा बढ़ाएंगे, तो एक ओवरऑल डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो वही चीजें हैं, आप लिख दीजिए कि मार्केट एक्सपांड होता है, कौन सा मार्केट एक्सपांड होगा, एग्रीकल्चर बेस्ड प्रोडक्ट बेचने वाला, एग्रीकल्चर की मशीन बेचने वाला, ठीक है। तो वही सारी चीजें, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, क्योंकि एग्रीकल्चर में अच्छा खासा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो सकता है। इसके अलावा भी कोई भी रिलेवेंट पॉइंट आपको लगता है तो आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर आप मैं बात करूं तो जैसे कि रॉ मटेरियल सस्ता हुआ ना, तो रॉ मटेरियल सस्ता हुआ तो क्या हुआ, चीज़ों का प्रोडक्शन हम बढ़ा सकते हैं, हम अदर कंट्रीज को compete कर सकते हैं सस्ता माल बेच के, कम टैरिफ लगा के। ये सारी चीज़ें भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। चलिए, Indian Constitution provide three list, वाह, and to distribute the legislative power. State any two subject that include union list. पहले तो यूनियन लिस्ट में क्या आते हैं, जितने भी नेशनल सिक्योरिटी के मैटर आते हैं वो क्या आते हैं, यूनियन लिस्ट में आते हैं। चाहे डिफेंस हो गया, फाइनेंस हो गया, फॉरेन अफेयर्स हो गए, ऐसे आपको दो लिखने हैं, आप आराम से लिख देंगे। फिर कह रहा है in which list the subject education included and why. पहले तो यह कंकरेंट लिस्ट में डाली गई है। वाई का मतलब क्या है, क्योंकि जो एजुकेशन है हर एक स्टेट में लैंग्वेज अलग है, थोड़ा सा कल्चर अलग है, तो एक ऐसा मुद्दा है जैसे हेल्थ पूरा सरकार का, राज्य सरकार का मुद्दा है, एम्स एक कॉलेज होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है, लेकिन हेल्थ पूरी राज्य सरकार की जिम्मेदारी होती है। वहीं एजुकेशन की अगर आप बात करें तो एजुकेशन में चलता है आराम से, किसका, स्टेट गवर्नमेंट का और सेंट्रल गवर्नमेंट का, और दोनों की पॉलिसी मैच होनी चाहिए, क्योंकि कोशिश की जानी चाहिए कि थोड़ी सी यूनिफॉर्मिटी हो all over the India education में, इसलिए उसको कहाँ डाला गया, उसमें। तो देखिए लिखा है education comes the concurrently which mean both government have to make the law. The concurrent list contain subject that common interest, और कॉमन इंटरेस्ट इसमें लैंग्वेज जैसे मैंने बोला कि आप थोड़ी यूनिफॉर्मिटी चाहते हैं क्योंकि बच्चा एक्सचेंज करता है एक जगह से दूसरी जगह, तो ऑल ओवर यूनिवर्सिटीज में यूनिफॉर्मिटीज हो तो चीज़ें आसान होती हैं इंटर रिलेट करने में। चलिए एक और क्वेश्चन आ गया डेटाबेस।
टेबल ए एंड बी बोल रहा है, इसको आप देखिए कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है, ये ज्यादा जरूरी है, इसको समझने के लिए बड़ी कोशिश करिए। ये डेटा दिया है कि जीडीपी में शेयर टर्टरी सेक्टर का 50 था, सेकेंडरी का 10 था और प्राइमरी का 40 था। वहीं 2013-14 में ये 68, 21 और 11 पे है, राइट। और वहीं बात करते हैं टेबल बी की, तो यहाँ पे 18 ये दिया है कि शेयर इन द एम्प्लॉयमेंट, तो जीडीपी में शेयर बढ़ा है सबने, केवल प्राइमरी का घटा है, प्राइमरी का जीडीपी में घटा है, सेकेंडरी और टर्टरी का बढ़ा है। वहीं अगर आप बात करें एम्प्लॉयमेंट किस सेक्टर में कितनी बढ़ी, तो टर्टरी 18 से 31, वहीं सेकेंडरी ने 11 से 25 और वहीं प्राइमरी ने 71 से 44, ये घटा है, इसमें भी एम्प्लॉयमेंट घटा है। अब ध्यान से समझिए कि क्या है। अगर आप ग्रोथ देखें तो परसेंटेज निकालने की कोशिश करें तो ग्रोथ कितने की हुई है, 18 अपॉन 50 इंटू 100, राइट, तो कितना हुआ 36% का ग्रोथ हुआ है जीडीपी में पिछले के कंपैरिजन में। यहीं पे आप कहेंगे 11 अपॉन 10 इंटू 100, तो उस तरह से आप देखिए भाई 10 से 21 मतलब 110% का ग्रोथ हुआ जीडीपी के शेयर में, सीधे डबल हो गई, और इसमें अच्छा खासा लॉस हुआ, ठीक है, 70 से 80% का क्या मतलब 300% का लॉस हुआ है, ध्यान से देखा जाए तो एक अच्छा लॉस दिया है। वहीं एम्प्लॉयमेंट की बात करें 18 टू 36, तो एम्प्लॉयमेंट रेट जैसे वो डबल हुआ है, एम्प्लॉयमेंट रेट उस तरह से बढ़ा नहीं है। इनको डबल क्या करना चाहिए था, जीडीपी में अगर इनका बढ़ा है शेयर 36%, तो एम्प्लॉयमेंट रेट भी इनका 50% के करीब, 40% के करीब ही बढ़ा है, तो एम्प्लॉयमेंट उतनी दे नहीं पाए। सेकेंडरी में भी देखिए एम्प्लॉयमेंट रेट 11 दूनी 22 लगभग में वैसा है। तो इसको अगर आप कंपेयर करें तो आपको क्या मिलेगा, देखिए वही मिला कि insufficient job creation in the secondary and tertiary sector. जितना उन्होंने ग्रोथ की है उस हिसाब से इन्होंने जॉब नहीं दी है, खुद तो बूस्ट हुए क्योंकि कहीं ना कहीं ये टेक बेस्ड हो गई, और टेक और मशीन बेस्ड होने की रीजन से ह्यूमंस की रिक्वायरमेंट कम हो गई, क्योंकि ह्यूमंस उतने स्किल्स इंडिया में ह्यूमन मैन पावर हमारा नहीं था शुरुआत में, ठीक है। The primary reason for limited shift the employment in the primary is, अब क्या हुआ कि सेकेंडरी और टर्टरी में बहुत ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हुई तो प्राइमरी से इसमें ज्यादा शिफ्ट नहीं हुए। एग्रीकल्चर में क्या प्रॉब्लम है, अंडर एम्प्लॉयमेंट, वही डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट जिसमें काम करना प्रतीत होता है, मतलब चार लोग को उसमें से निकाल दो फील्ड से तो आउटपुट में कोई फर्क नहीं आएगा, लेकिन सब उसी में भिड़े हुए हैं काम करने में, तो वो है। अब इस तरह के आंसर को आपको अपनी लैंग्वेज में लिखना है, ठीक है, तो ये आप समझ लीजिए, आपको क्वेश्चन समझ में आ गया तो आपका काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए सेक्शन डी पे आते हैं। अब ये 20 मार्क्स कवर करेगा, मतलब इसमें आपको लॉन्ग आंसर्स लिखने पड़ेंगे। सेक्शन डी में क्या लिखने पड़ेंगे, लॉन्ग आंसर्स लिखने पड़ेंगे, ठीक है। और उसके अलावा मैं आपको थोड़ा सा और लेके चलूं तो एक मिनट के लिए देख लीजिए।
यहाँ पे सेक्शन ई में, सेक्शन ई में आपका क्या है, ये है आपका अनसीन पैसेज। क्या है? अनसीन पैसेज। और वहीं आप बात करेंगे सबसे लास्ट में तो सेक्शन एफ है मैप वर्क। तो पहले चलिए मैप वर्क को मैं दिखाने की कोशिश करता हूं। कह रहा है identify them and write down their correct names on the lines they are drawn. Indian National Congress session at this place in 1920। तो सबसे पहले कहां हुआ था? कैलकाटा में हुआ था। The place where Mahatma Gandhi broke the salt law, ये क्या है? बी, डांडी। तो इजी हो गया, आराम से लोकेट हो रहा है। अब इसी मैप पे दिखाओ a coal mine in Tamil Nadu and a dam built over the Chenab river. अब चेनाब रिवर पे ये सालाल डैम यहां बना हुआ है, आपको डैम में सालाल डैम पढ़ाया गया होगा, ठीक है। तो देखिए सालाल डैम यहां बना हुआ है। Noida software technology park Delhi के जस्ट कॉर्नर पे दिखाना होता है, ओके। डांडी आपने दिखा दिया, कैलकाटा दिखा दिया, विशाखापत्तनम एक बड़ा सा पोर्ट है, और नेवल्ली ये है आपका तमिलनाडु में माइन। यही पूछा था, ये जगह है दांडी, कैलकाटा, और ये रहा name the coal mine located at Tamil Nadu, Tamil Nadu ये होना चाहिए, ये आ गया। Name the dam built river over the Salal dam, Chenab river पे ये है। Largest sea port located in Andhra Pradesh, तो विशाखापत्तनम ही है, अंडरस्टूड है। और state where the Noida software technology park, तो यूपी का वेस्ट यूपी है, दिल्ली एनसीआर है। मतलब जैसे ही आप गौतम, अ, नोएडा सेक्टर 15 मेट्रो से क्रॉस करके न्यू अशोक नगर पहुंचते हो, आप दिल्ली में घुस जाते हो और न्यू अशोक नगर क्रॉस करते हैं नोएडा से के इसमें आ जाते हैं टेक्नोलॉजी पार्क में। अभी ये जो लेक्चर लिया जा रहा है इसी टेक्नोलॉजी पार्क के सेक्टर 3 से लिया जा रहा है, जो मेट्रो स्टेशन सेक्टर 16 के नजदीक पड़ता है। ये सेशन भी आपका वहीं से डिलीवर किया जा रहा है, ठीक है। तो बहुत सारे ऑफिस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे टेक बेस्ड। आते हैं, चलिए एक क्वेश्चन है एक, अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 36 में। देखिए अनसीन पैसेज की तरह के बच्चे ये पूछते हैं कि सर ये जो हमारे पैसेज आएंगे अनसीन पैसेज की तरह ही होते, इसको कैसे सॉल्व करें। तो सॉल्व करने का तरीका, जैसे ही आप इंग्लिश में अनसीन पैसेज सॉल्व करते हो वैसे ही करना है। कई बार आंसर दिया रहेगा और कई बार आंसर उसके अंदर दिया भी नहीं रहेगा। आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन पढ़ लेना है, फिर उस क्वेश्चन से रिलेटेड वर्ड्स को आपको ढूंढ लेना है। जैसे explain the significance of per capita income, और आपका अगला क्वेश्चन क्या है, where are the classification of countries based on the per capita income and which entity responsible to determine it. ठीक है, तो चलिए इन दो क्वेश्चन का आंसर ढूंढते हैं।
तो पहला क्वेश्चन क्या था? Explain the significance of per capita income. तो चलिए पहले देखते हैं कहां पे। तो कह रहा है कि कंपेयरिंग कंट्रीज को इनकम के बेस पे one of the most important attribute है कि उनकी इनकम के बेस पे इनको कंपेयर करना। कंट्रीज विथ हायर इनकम को डेवलप और लेसर इनकम को डेवलपिंग माना जाता है। मोर इनकम मींस वो ह्यूमन अपनी ज्यादा से ज्यादा नीड्स को कवर कर सकता है। Whatever people like and should have, वो उनकी ग्रेटर इनकम से ही उनके पास आएगा। So greater income itself consider one important goal. And now what is the income of a country? तो यहां पे ग्रेटर इनकम सबका गोल होता है ज्यादा पैसे कमाना। The income of the country is the income of the all the resident. किसी भी कंट्री की इनकम वहां के जितने लोग हैं जितना पैसा कमाते हैं वो होता है। This give us the total income, इससे पूरी कंट्री का टोटल इनकम पता चलता है। However comparison between countries in total income उतना यूजफुल मैनर नहीं है, क्योंकि हर एक कंट्री की पॉपुलेशन अलग है, ठीक है, और जियोग्राफी अलग है, कल्चर अलग है, लेकिन फिर भी एवरेज इनकम निकाल के देखा जाता है। और ये कौन करता है? ये करता है वर्ल्ड बैंक करता है, वर्ल्ड बैंक करता है। तो एक आंसर तो हमें यहां मिल गया, ये वाला। The countries are classified into the higher and rich countries and low income based on the per capita income. और ये जो डेटा हमारे पास दिया है यहीं से आंसर मिल गया। देखिए कि ये पर कैपिटा इनकम में US dollar above the 2019 high income rich countries, और वहीं 2500 से लेस में लो इनकम कंट्रीज है। और ये किसके थ्रू माना गया है? ये माना गया है वर्ल्ड बैंक के थ्रू। किसके? तो यहां से जो यहां वाला डेटा है ना हमारा, ये हमारे उस सेकंड क्वेश्चन का आंसर निकल गया। तो पैराग्राफ से आंसर निकल गया ना, सेम देखिए सेम, बस आपको लिखने का तरीका अलग है। लास्ट में आप यहाँ पे यूज कर दीजिए कि वर्ल्ड बैंक ने ये माना। तो वर्ल्ड बैंक क्योंकि लास्ट में पूछा है ना कि which entity is responsible for determining this classification, so World Bank कौन डिटरमाइन करता है? वर्ल्ड बैंक इसी पे कंपेयर करता है, ठीक है। और इसका पर कैपिटा इनकम का सिग्निफिकेंस क्या है? तो ये बिटवीन द कंट्रीज एक इंसाइट प्रोवाइड करता है economic performance and living standard across the nation. Per capita income एक बहुत बढ़िया इंडिकेटर माना जाता है life of standard of life, life जीने का स्टैंडर्ड क्या है, और ये बात आपको यहीं पे पता चल गई, ठीक है, लेस इनकम, तो ये आपको आंसर यहीं पे पता चल गई कि, और उस आंसर को आपको क्या है थोड़ा सा मॉडरेट वे में मॉडिफाई करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, उस आंसर को आपको थोड़ा मॉडिफाई भी करना है, अपनी लैंग्वेज में लिखना है, हर लाइन हूबहू यहां से नहीं छापनी होती है अगर आप पैराग्राफ की मीनिंग समझ गए। इसके लिए आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन को रीड करना है, 4 मार्क का मतलब अब किसी में 2 क्वेश्चन होंगे, जैसे इसमें 2 क्वेश्चन थे तो एक क्वेश्चन 2 मार्क का होगा, किसी में 3 क्वेश्चन वो पूछ सकता है, ठीक है, जैसे इसमें 3 क्वेश्चन पूछा गया था तो ये फिर भी 4 मार्क का है, तो डिपेंड करता है उसमें क्या होगा, कोई 2 क्वेश्चन 1 1 मार्क के होंगे और एक क्वेश्चन 2 मार्क का होगा। जो 1 1 मार्क के होंगे उसको आपको 1 1 लाइन लिखना है और जो 2 मार्क का होगा उसको कुछ ज्यादा लिखना है, ठीक है।
तो ये महाराष्ट्र में वाटर वाटर के रिलेटेड इश्यूज का दिया था। अब इसे इसमें ये वन मार्क का हो गया क्योंकि स्मॉलर आंसर है, ठीक है। और वहीं आपको ज्यादा एक्सप्लेन करना तो इसको आप टू मार्क्स का ले लीजिए, कोई एक पॉइंट लिखना वो आपके में मेंशन रहेगा कि कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क का है, तो इस तरह से आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल मुझे आपको यही बताना था कि आप जब भी क्वेश्चन करेंगे कौन सा, जब भी आप क्वेश्चन करेंगे पैराग्राफ अनसीन बेस का, तो अनसीन बेस की कोई प्रैक्टिस नहीं है। कभी कभी वो बुक से एग्जैक्ट, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ये वाला पैराग्राफ, ये सत्याग्रह वाला, ये पूरा का पूरा बुक से ही निकाल के रख दिया गया है, लेकिन आखिरी के दो जो हैं वो कहीं से भी बुक से नहीं है। लेकिन अनसीन पैसेज आने से क्या फायदा है कि अनसीन पैसेज की कोई प्रिपरेशन नहीं होती, ये भी प्रेजेंस ऑफ माइंड है। तो बारह मार्क का तो आपका ऐसे ही आ गया यार, सोचो ना। तो 50% कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आपके लिए ये बताते हैं कि आपकी अगर नॉर्मल पढ़ाई भी है तो आप इन 50 मैक्स में अपने कई बच्चों का प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत अच्छा होता है, तो उस प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज करके वो एक अच्छे मार्क्स वहां से पिकअप कर सकते हैं, ठीक है। तो डरना नहीं है। अब जब मैं आपके लिए नेक्स्ट लेक्चर लेके आऊंगा, उस लेक्चर में हम बात करेंगे किसकी, बात करेंगे प्रीवियस हंड्रेड एमसीक्यूज की, और उसके अलावा हम बात करेंगे अगले लेक्चर में मैप वर्क की। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको लेक्चर लाइक पसंद आया होगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ इस लेक्चर को शेयर करें, चीज़ें आपके लिए काफ़ी ईजी होने वाली है। मिलते हैं आपसे किसी और लेक्चर में। Bye everyone, have a good day. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए CBSETPOINT के साथ।